दोस्तों, यूपी में नाइट कर्फ्यू लगाया गया है, यानी रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक कोई भी बाहर नहीं निकल सकता। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि अंधेरी रातों में सुनसान राहों पर एक मसीहा निकलता है जिसे लोग कोरोना कहते हैं। सरकारों का मानना है कि रात में कोरोना फुर्सत से होता है, इसलिए आपको आसानी से हो सकता है। बाकी दिन के समय आप निकल सकते हैं, रैलियों में जा सकते हैं, अपना चालान कटवा सकते हैं। कोरोना की नाइट कर्फ्यू कथा का पहला अध्याय समाप्त हुआ। बोलो सत्ताधारी पार्टी की जय। रात में कोरोना के पास स्पेशल शक्ति आ जाती है जिसे कोई नहीं लड़ सकता। दिन में अगर कोरोना आपके ऊपर हमला करेगा तो आप आसानी से उसे देख सकते हैं, उसके उल्टे पैर देखकर उसे पहचान सकते हैं। कोरोना हमला के समय दो चार लोगों से मदद भी मांग सकते हैं। रात के समय अगर आप कोरोना के चक्कर में फंस गए तो गए। सरकार रात वाले कोरोना का रिस्क नहीं ले सकती। आपकी हर चीज के साथ खिलवाड़ कर सकती है, लेकिन आपकी जान के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकती। कोरोना की नाइट कर्फ्यू कथा का दूसरा अध्याय समाप्त होता है। बोलो सत्ताधारी पार्टी की सदा ही जय। का, बंद कार के भीतर अगर शीशे बंद हैं तो भी आपको मास्क लगाना है, नहीं लगाओगे तो कोरोना काटे ना काटे पुलिस आपका जरूर काट देगी। यूपी के सभी कलेक्टरों को रात के समय सुविधानुसार कर्फ्यू लगाने का अधिकार है और सारी जनतागण ध्यान दे, यूपी के सिर्फ नगर निगम के इलाके में ही नाइट कर्फ्यू रहेगा। कोरोना को देहात से बिल्कुल नफरत है, इसीलिए गांव के इलाकों को कर्फ्यू मुक्त रखा गया है। कोरोना की नाइट कर्फ्यू कथा का तीसरा अध्याय, अंतिम अध्याय समाप्त होता है। बोलो सत्ताधारी पार्टी की सदा ही जय। तो हमारी कथा सुनते सुनते अब आप लोग भी खो ना जाइए। अब आप सब अपने अपने घर जाइए, थोड़ा थोड़ा सैनिटाइजर लेते जाइए, हर चीज से आंख मूंद डालिए और सो जाइए। कोरोना टाइम है, रैली के अलावा जहां भी भीड़ दिखे पुलिस को बुलाइए, कुछ उनका भी जुगाड़ पानी करवाइए। वीडियो खुद देखिए, दूसरों को भी दिखाइए। अगर आप आगे सात लोगों को फॉरवर्ड करेंगे तो दो दिन के भीतर कुछ अच्छा होगा। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम।